Hello students, welcome to Winning Quest online classes. और आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे कि ये जो टॉपिक है, ये जो आज हम बात करेंगे जिस पे, कि ये बिल्कुल ही साइंटिफिकली प्रूफ किया हुआ मेथड है। ये इंडिया ही नहीं बल्कि पूरे ऑल ओवर जो वर्ल्ड है उसके अंदर ये रिसर्च किया गया है और फिर फाइनली पता लगाया गया है कि this is the best technique. ये जो मेथड है सबसे ज़्यादा बेस्ट मेथड है पढ़ने का। और जितने भी टॉपर्स हैं उनके ऊपर रिसर्च किया गया है तो पाया गया कि उन लोगों ने इसी टेक्निक को इस्तेमाल करके कम टाइम में अच्छा स्कोर किया है और टॉपर की उन्होंने आदत डाली है। तो मैं आज आप लोगों को बताने जा रही हूँ, चाहे टेंथ हो, नाइन्थ हो, इलेवन, ट्वेल्थ, चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो मैं चाहती हूँ कि आप दिन में एक घंटा कम से कम इस टेक्निक से ज़रूर ज़रूर पढ़े, जिसका जो एडवांटेज है, जिसका जो फ़ायदा आप लोग को इतना ज़्यादा आने वाले टाइम में होगा कि आप लोग मुझे कमेंट किए बिना रह ही नहीं सकते। ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएंगे कि मैम मैंने इस टेक्निक को अडॉप्ट किया और उसके बाद सडनली जो मेरी एफिशिएंसी है, जो मेरी पढ़ने की कैपेबिलिटी है, मेरे जो कंसेप्ट क्लियरिटी है, वो इतना ज़्यादा बढ़ गया है। तो चलिए पहले, क्योंकि बहुत टाइम से तीन क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे कि मैम पढ़ने का सही तरीका क्या है। पहला क्वेश्चन कि कैसे पढ़े, दूसरा कब पढ़े, यानी कि सुबह पढ़े, रात को पढ़े, पढ़ने का सही टाइमिंग क्या होना चाहिए, और तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि हमें कहाँ पे पढ़ना चाहिए। तो इस वीडियो में हमें तीनों ही जो क्वेश्चंस है सभी स्टूडेंट को उसका जवाब मिल जाएगा। एंड तक वीडियो पे बने रहे ताकि आपको समझ में आएगा कि ये टेक्निक किस तरह से आपके कम टाइम में कंसेप्ट क्लियर करके अच्छा स्कोर कराने वाला है। और जिस बच्चों ने भी अभी तक पढ़ाई स्टार्ट नहीं की है वो इसी टेक्निक को इस्तेमाल करके पढ़े तो तीन महीने में आपको क्या करोगे कि आप नौ महीने के बराबर की पढ़ाई कर सकते हो। यानी पूरे साल अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो भी कोई बात नहीं, अभी आपके पास तीन महीने हैं। कल से फरवरी स्टार्ट होने वाली है, फरवरी, मार्च और अप्रैल। आपको पता होगा कि सेकेंड दिसंबर को आप लोग की डेट शीट भी आने वाली है। तो ओवरऑल लगा लिया जाए तो तीन महीने नेट आपके पास पड़े हुए हैं और आप लोगों के जो एग्जाम है वो मई में हो जाएंगे। तो फरवरी, मार्च और अप्रैल तीन महीने कोई कम नहीं होते। और टेंथ और ट्वेल्थ वालों का सिलेबस भी इतना कोई खास नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं है कि आप लोग इसको कंप्लीट नहीं कर सकते। तीन महीने बहुत सफिशिएंट है, बहुत एनफ है आप लोगों की पढ़ाई करने के लिए, चाहे वो ज़ीरो से पढ़ने वाले बच्चे उनके लिए भी बहुत ज़्यादा आसान इस टेक्निक को इस्तेमाल करके होने वाली है पढ़ाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पढ़े कैसे, क्योंकि देखो पढ़ने के बहुत सारे तरीके, बहुत सारे मेथड है, बट एक तरीका जो है वो ही सबसे बेस्ट और सक्सेसफुल है, जिसको अपनाकर सभी टॉपर्स ने, यानी जिन जिन बच्चों ने जिन भी कंपटीशन में टॉप किया है, बड़े बड़े एग्जाम्स क्लियर किए हैं। और ये जो टेक्निक जिस भी पर्सन के द्वारा लिखा गया है, बनाया गया है, वो खुद भी पीएचडी है, ठीक है, एमआईटी के अंदर के इंस्टीट्यूट से। और साथ ही साथ इन्होंने ये जो रिसर्च है काफ़ी स्टूडेंट्स पे की है और उन्होंने पता लगाया कि this is the best technique of study, की पढ़ने का एकमात्र यही टेक्निक सबसे बेटर, सबसे अच्छा है। तो वो टेक्निक क्या है, तो पहले हम समझते हैं। इस टेक्निक का नाम है एक्टिव रिकॉल। तो याद रखना, बहुत सारे हो सकते हैं बच्चों ने इसको नाम भी नहीं सुना होगा कि एक्टिव रिकॉल होता है क्या है। तो मैं बताने वाली हूँ कि एक्टिव रिकॉल क्या होता है। और मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो पढ़ते हैं वो टेक्निक जो होती है वो पैसिव रिकॉल होता है, कि ये बहुत ही इनएफिशिएंट टेक्निक है, बकवास, और इसको बहुत ही ज़्यादा बेकार टेक्निक कहा गया है। कि इस टेक्निक में जैसे आप लोग पढ़ते हो उसमें होता है क्या है कि आप लोग फटाफट चैप्टर के नोट्स बनाते हो, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख लिए, चौबीस घंटे बुक में लगे रहे, ठीक है। और होता है क्या है कि एट लास्ट जब आप लोग रिवाइज करने जाते हो या पढ़ने जाते हो, एग्जाम हॉल में जाते हो, तो खुद ही पजल हो जाते हो। इसमें आप टाइम भी बहुत लगाते हो और रिजल्ट भी कुछ खास नहीं आता। तो यही एक प्रॉब्लम थी एक स्टूडेंट की, ठीक है। मैं किसी भी जो पर्सन अभी उसका नाम नहीं लूँगी, लेकिन आप लोग एक्टिव रिकॉल डालेंगे तो जो उसने भी ये टेक्निक को सबसे बेस्ट क्या है, आपको गूगल पर सर्च करके देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा। तो चलिए पहले हम समझते हैं कि प्रॉब्लम क्या थी और कैसे इस प्रॉब्लम को समझा गया कि एक्टिव रिकॉल, और कैसे इस टेक्निक को अपनाकर बच्चे ने जो कभी फेल होने के कगार पे हुआ करता था वो सडनली अपने यूनिवर्सिटी, अपने कॉलेज का टॉपर में आने लगे। तो दो मिनट की एक छोटी सी स्टोरी है, वो सुन लीजिए, उसके बाद हम आगे डिस्कस करेंगे। तो हुआ क्या कि एक स्टूडेंट थी, वो चौबीसों घंटे, उसने बताया कि सिर्फ वो छः या सात घंटे जो सिर्फ सोती थी उसी टाइम पे उसके हाथ में बुक्स नहीं होते थे। उसके अलावा जितना भी उसके पास टाइम होता था, ना कोई सोशल गैदरिंग में जाती थी, ना ही कोई फ्रेंड सर्कल था उसका, सिर्फ कॉलेज जाना, कॉलेज से आकर सीधा अपने बुक में लगे रहना, चौबीसों घंटे, यानी कि सिर्फ सात गया छः घंटे जब सोती थी तभी बुक उससे अलग होता था, बाकी सारा टाइम बुक से पढ़ती रहती थी। ले और पढ़ने के बावजूद भी उसके मार्क्स कुछ खास नहीं आते थे। वो मतलब ऐसा लग रहा था कि वो फेल हो जाएगी, उसके सिलेबस कंप्लीट नहीं हो रहे थे, जितना भी टाइम पढ़ा था उसको लग रहा था कि बहुत सारे सब्जेक्ट जो भी है वो भूलती जा रही है। तो ऐसे में जिसने भी इस टेक्निक को बेस्ट कहा है, जिसने भी इस टेक्निक के ऊपर रिसर्च किया और बताया कि this is the best technique, तो हम उनके उन, आ, उनकी जब इनसे इंटरेक्शन हुई, बात हुई, तो उसने बताया, उसने कहा बच्ची ने कि सर मैं बहुत पढ़ती हूँ, मतलब जब तक मैं छः या सात घंटे जो भी मेरा सोने का टाइम होता है उसी टाइम में मेरी जो बुक होती है मैं अपने से अलग करती हूँ, बाकी मैं चौबीसों घंटे पढ़ती रहती हूँ। तो उन्होंने एक ही बात पूछा कि ठीक है तुम पढ़ते कैसे हो, मुझे तुम डिटेल में ये बताओ कि तुम्हारा पढ़ने का मेथड क्या है। तो उसने बताया कि जैसे नॉर्मल सभी का होता है, जो मेरे क्लासमेट्स, मेरे स्टूडेंट, मतलब जो भी मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे जो भी बच्चे हैं, उस, उसी तरीके से मैं भी पढ़ती हूँ, कॉलेजेस जाती हूँ, टीचर्स नोट्स देती है उस टॉपिक पे, उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो देते हैं, फिर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। मैं घर पे आती हूँ, उसी नोट्स को बार बार रिवाइज़ करती हूँ, बार बार रिकॉल करती हूँ, बार बार उसको रिवाइज़ करती हूँ और तब तक रिवाइज़ करती रहती हूँ जब तक कि मैं सोती नहीं। यही मेरा शेड्यूल है पढ़ने का और मैं बहुत मेहनत करती हूँ, बहुत अच्छे से पढ़ रही हूँ, बट फिर भी मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही कि मैं अच्छा पढ़ रही हूँ, क्योंकि मैं जब भी चीज़ों को रिवाइज़ करने जाती हूँ मैं आधी ज़्यादा चीज़ें भूल जाती हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मैं इस एग्ज़ाम को भी क्लियर नहीं कर पाऊँगी। अगर मुझे और पढ़ना होगा तो मुझे अब नींद से भी कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा, तो आखिर मैं क्या करूँ? तो उन्होंने एक चीज़ बताया कि आप जो टेक्निक पढ़ रहे हो कि ठीक है कि आपने टॉपिक पढ़ा, नोट्स बनाए, हाईलाइट्स किए और उसी को बार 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 आप रिवाइज़ करो। तो उन्होंने कहा this is called a passive recall method, कि ये जो टेक्निक है बहुत ही घटिया, बकवास और बेकार है। ज़्यादातर स्टूडेंट इसी टेक्निक से पढ़ते और होता ये क्या कि वो अपने लाइफ में कुछ खास नहीं कर पाते। लेकिन जो एक्टिव रिकॉल मेथड है उसमें बच्चे, केवल बच्चे पाँच परसेंट बच्चे ही इसको अडॉप्ट करते हैं और जिसको ये मेथड समझ में आ गया और जिसने इस तरीके से पढ़ना स्टार्ट कर दिया वही बच्चे आगे क्या करते हैं, टॉप करते हैं। क्योंकि आप लोगों की पढ़ाई करना टेंथ और ट्वेल्थ पास करना नहीं है, यहाँ पे आपको अच्छे मार्क्स लाके एक बहुत लंबा आपको करियर की शुरुआत करनी है, अभी आगे बहुत बड़े बड़े एग्जाम क्वालिफाई करने हैं, तो क्यों ना जितनी जल्दी हम अच्छी चीज़ों को सीख ले उतना हमारे लिए आगे के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो उन्होंने बच्चे को बताया कि आप जो है पढ़ने का तरीका गलत है, आप मेथड बदलिए, आपको इतने घंटे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। देखो कोई भी इंसान छः से सात घंटे से ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, चौबीसों घंटे पढ़ेंगे तो उसका जो रिजल्ट है वो हमेशा नेगेटिव ही आएगा। आप कोई भी टॉपर की उठा के बात कर ले, किसी को भी देख ले, तो आपने हमेशा देखा होगा बस छः सात घंटे ही पढ़ते हैं, चौबीसों घंटे या अठारह घंटे कोई भी लगातार कंटिन्यूसली नहीं पढ़ सकता, ठीक है। तो उन्होंने उसको मेथड चेंज कराया, उन्होंने कहा कि आपको ऐसे नहीं पढ़ना, आपको पढ़ना कैसे बेसिकली। अब यह मैं बता रही हूँ कि एक्टिव रिकॉल मेथड क्या है, कि जब भी आप कोई कोई चीज़ पढ़ लेते हो, ठीक है, पढ़ लिया आपने, आपको मन में रिवाइज नहीं करना, आपको क्या करना है कि जैसे कि मान लो कि सोचिए कि सामने कोई भी आपके स्टूडेंट बैठा हुआ है और जो भी आपने पढ़ा है आप उसको समझा रहे हो, जैसे कि लेक्चरर या टीचर आपको समझाती है, तो वो जब पढ़ाती है आपको, उसके पास कोई किताब नहीं होती, कोई कुछ भी उसके पास नोट्स नहीं होते, वो आती है, खड़ी होती है और सीधा आपको पढ़ाने लगती है, समझाती है। और ज़रूरी नहीं कि सिर्फ बुक के रिलेटेड ही चीज़ समझाती है, बुक के अंदर से बहुत सारी चीज़ों को रिलेट करके, बहुत सारी डेट के साथ, बहुत सारी स्टोरी को ऐड करके आप लोग को समझाती है। तो वैसे ही आपको भी क्या करना है कि जो भी आज आपने पढ़ा है कॉलेज में, स्कूल में, या जो भी आपने पूरे दिन में तीन चार घंटे आपने लगा के पढ़ा है, उसको एक घंटा क्या करना है, सामने बुक रूम बंद कर लीजिए, सोचिए कि सामने कोई भी एक बच्चा आपसे बैठा हुआ है और आप उसको पढ़ा रहे हो, समझा रहे हो, आप टीचर हो। इससे क्या होगा कि जब आप उसको समझाएंगे, तो जब आप समझाएंगे तो एक तो आपका कंसेप्ट क्लियर होगा कि आप आखिर बताना क्या चाह रहे हो, क्या बोल रहे हो, उससे रिलेटेड चीज़ें। और यहाँ पे सेंटेंस को छोटे छोटे नहीं बोलना, पूरा कंप्लीट सेंटेंस अच्छे से डिटेल में उसको बताना है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आप जब समझाते हो तो जो जो आपके कंसेप्ट क्लियर हो रहे हो ठीक है, जिसमें भी आप अटक रहे हो या आपको लग रहा है कि मुझसे मेरी कंसेप्ट क्लियरिटी नहीं है, तो आपको उसमें क्रॉस लगा देना है कि ये ये टॉपिक मेरे अभी तक नहीं हुए हैं, आगे मुझे इसको करना है। तो इस मेथड में क्या होता है कि आपका ब्रेन बड़ा अनकंफर्टेबल फील करता है, क्योंकि हमने इसको इस तरह की आदत दी नहीं पढ़ाई करने की, आप बोल बोल के मतलब पढ़ा रहे हो किसी को, तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि आपका माइंड थकता है और एक सवा घंटे से ज़्यादा आप इस मेथड से पढ़ भी नहीं सकते। लेकिन आपने एक घंटे में जो भी पढ़ा है समझ लीजिए बहुत ही एफिशिएंटली पढ़ा है, आपको अपनी गलतियां समझ में आती है कि आपका कहाँ पे कंसेप्ट क्लियर नहीं है, कौन सी चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है और कितनी चीज़ें आपको क्लियर है, और वो चीज़ आपके लंबे टाइम तक आपको क्या आता है, याद रहता है। तो ये आपको कम से कम डेली एक से दो सेशन आपको ऐसे लगाने हैं। फॉर एग्जाम्पल आप लोग मान लीजिए कि दो दो सीटिंग करके दो दो घंटे की या तीन तीन घंटे की आपने सीटिंग बना रखी है, ठीक है। मान लीजिए कि आपने दो घंटे की सीटिंग बनाई है और दो एक दिन में आपको दो सब्जेक्ट से ज़्यादा पढ़ने भी नहीं चाहिए, सारे सब्जेक्ट को पढ़ोगे तो अंत में यही होगा कि कुछ भी आपके हाथ नहीं आएगा। तो आप अल्टरनेटिव बेसिस पे कर सकते हो कि एक दिन में आपको दो सब्जेक्ट, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई भी दो सब्जेक्ट दो दो घंटे पढ़ लिए, अब आपको दिन में बाकी के दो घंटे क्या करना है कि एक एक घंटे का आपको एक्टिव रिकॉल मेथड से पढ़ाना है किसी को, ठीक है। आप रूम बंद कर दीजिए, इमेजिन कीजिए कि सामने कोई बच्चा बैठा हुआ है, जो भी टॉपिक आपने पढ़ा है उस टॉपिक को समझाइए, उसको अच्छे से पूरे कंप्लीट सेंटेंस के साथ। कोई आपको शॉर्ट फॉर्म या रिवीजन नोट्स नहीं बनाने इस टाइम पे, क्योंकि रिवीजन नोट्स आपके एग्जाम से कुछ टाइम पहले आपके काम आएंगे। अभी आप डिटेल स्टडी कर रहे हैं तो उसको समझाइए, और जहाँ पे भी आपको समझाने में कोई दिक्कत आ रही है तो उस टॉपिक पे क्रॉस कर दीजिए, यानी कि ये टॉपिक अभी आपको समझाने में दिक्कत हो रही है, यानी कि आपकी कंसेप्ट क्लियर नहीं हुए। और इस बीच में आपको नोट्स नहीं उठाने, बुक्स नहीं उठाना, ताकि आपको अपनी कमियां, आपकी जो गलती है आपको एहसास होता रहे। और इस मेथड से आपको सिर्फ एक घंटा ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा पढ़ भी नहीं पाओगे, क्योंकि इसमें जल्दी आपका ब्रेन थकता है, आपको ब्रेक की ज़रूरत होती है। और जब हम पैसिव रिकॉल मेथड से पढ़ते हैं, यानी कि जो भी आपके नोट्स आप उसी को पढ़े जा रहे हो, हाईलाइट किए जा रहे हो, बार बार मन मन में रिवाइज कर रहे हो, तो आपका ब्रेन इस टाइम पे क्या होता है उतना थकता नहीं, लेकिन आप पजल बहुत हो जाते हो कि एक ही चीज़ बार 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 आप पढ़ रहे हो। इसीलिए जोर से बोलना है, कंप्लीट कर बोलना है, डिटेल में बोलना है, कंप्लीट सेंटेंसेस में बोलना है, और एक घंटा बेसिकली आपको बोलना है। तो दिन में कम से कम आपको दो घंटे, यानी कि एक एक घंटे के कम से कम दो सेशन आपको लगाना है, यानी कि जो भी आपने दो सब्जेक्ट प्रिपेयर किया है उसका एक एक घंटा, एक एक सेशन कम से कम आपको एक्टिव रिकॉल मेथड से जरूर पढ़ना है, ताकि आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए, आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो उसको इसी तरह से बच्चे को समझाया गया कि आपको इस टेक्निक से करना है। बच्चे को समझ आ गया, उसने कहा ठीक है मैं इस तरह से भी पढ़ के देख लेती हूँ। अब भैया आप जब आपके पास फेल होने के कगार पे होंगे तब तो कोई भी जो भी आपको टेक्निक देगा आपको अच्छा लगेगा, लगेगा ठीक है इसको भी इस्तेमाल करके देख लेते हैं। जैसे उस बच्चे ने इस टेक्निक को इस्तेमाल करना स्टार्ट किया, उसके अंदर बहुत परिवर्तन आने लगे। पहले चौबीस घंटे जो किताब में लगी रहती थी वो पजलनेस खत्म हो गया, कन्फ्यूजन खत्म हो गया, जो कंसेप्ट उसके बहुत अच्छे से क्लियर होने लगे, उसका ब्रेन काफ़ी चीज़ों को समझने लगा।
और उसके सिलेबस सबसे बड़ी बात क्या कि दूसरे स्टूडेंट के कंपेरेटिव बहुत जल्दी खत्म होने लगे। तो उसको एक टेक्निक पे थोड़ा डाउट भी हुआ कि क्या मैं सही जा रही हूँ, क्योंकि बाकी जो मेरे स्टूडेंट्स हैं चौबीस घंटे किताबों में लगे रहते हैं, इतना भी तो उनका इतना सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ और मैंने इतनी जल्दी इतना कंसेप्ट भी क्लियर कर लिया, पढ़ भी लिया, तो क्या मेथड सही है भी या नहीं, मन में खुद ही उसका डाउट आया। लेकिन जब रिजल्ट आया तो यकीन नहीं मानेंगे उस बच्ची ने पूरे कॉलेज में सेकंड पोजीशन स्कोर किया। यानी कि जो बच्चा कल को इतने इतने घंटे लगा के पढ़ रही थी और उसका आउटपुट इतना ख़राब था कि वो अब फेल होने की कगार पे थी, सडनली उसने अपना टेक्निक चेंज किया, पढ़ने का मेथड चेंज किया और कम टाइम पे उसके सारे सिलेबस कंप्लीट हो गए, कंसेप्ट इतने क्लियर हो गए और आगे बच्ची ने लाइफ में काफ़ी सक्सेसफुल एग्जाम को सारे क्लियर किए। तो this is the best technique. देखो हर एक चीज़ को करने के बहुत मेथड होते हैं, बट बेस्ट जो होता है वो एक या दो ही टेक्निक होता है जो कि बच्चों को नहीं पता होता है। तो आपके मन में जो क्वेश्चन था कि मैम कैसे पढ़े, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आप लोग पैसिव रिकॉल मेथड से पढ़ते हैं। ठीक है, आप लोग दिन में दो दो घंटे या तीन तीन घंटे की जो अपनी सेटिंग बनाई है आप उसको पैसिव के तरीके से पढ़िए, लेकिन दिन में दो घंटे यानी कि आपको चार घंटे अगर आप लोग पैसिव से पढ़ रहे हैं तो उसको कंफर्म करने के लिए, चेक करने के लिए, उसको रिवाइज करने के लिए, समझ में आए, आपको एक एक घंटे के दिन में दो कम से कम एक्टिव रिकॉल मेथड से आपको जरूर पढ़ना है, ताकि आपके कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए, आपको अपनी गलतियां समझ में आ जाए, किसमें आपको दिक्कत है, कौन से कंसेप्ट आपको क्लियर हो रहे हैं। और ये टेक्निक जो है बहुत जल्दी आपके सिलेबस भी कवर कर देंगे, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, आपके इमेजिनेशन बढ़ जाएगा, आपको लिखना आ जाएगा। देखो जो टीचर होता है एक छोटे से टॉपिक भी उससे पूछ रहे हो तो वो कितना कुछ आपको बता देता है। क्यों बता पाता है? क्योंकि उसने बहुत डिटेल में पढ़ा होता है, समझ में आया? और धीरे धीरे जब हम किसी को पढ़ाने लगते हैं तो हमारे पास जो वोकैब होती है वो बढ़ने लगती है, समझ आया? समझाने का तरीका, कोई भी टॉपिक जो आपने बहुत छोटा सा भी सुना होगा उसको भी आप चार पांच लाइन में एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये जो टेक्निक है आपकी इमेजिनेशन, आपकी वोकैबुलरी, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी कंसेप्ट क्लियरिटी, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर देती है। तो इसीलिए सभी बच्चों से मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कम दिन में कम से कम एक से दो से जो सेशन है कम से कम एक्टिव रिकॉल मेथड जरूर यूज़ करें और इस टेक्निक को यूज़ करके मुझे ज़रूर बताएं कि क्या आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। तो ये जो आपका टेक्निक था और आपका जो आंसर था फर्स्ट क्वेश्चन का कि मैम कैसे पढ़े, तो याद रखना है कि कम से कम दिन में दो घंटे एक्टिव रिकॉल मेथड से पढ़ना है आपको। आप लोग जनरली पैसिव मेथड, जो पैसिव रिकॉल मेथड होता है उसी से पढ़ते हैं। चैप्टर पढ़ लिया, टीचर ने नोट्स दिया, हाईलाइट्स कर लिया, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लिया, मन मन में रिवाइज कर रहे हैं, खाना भी खा रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, कुछ मतलब कोई भी काम करे दिमाग में पढ़ाई चल रही है मन मन में। तो यहाँ पे आपको मन मन में नहीं करना, दूसरों को पढ़ाना है, समझाना है, जस्ट लाइक अ टीचर, ठीक है। तो इसमें अगर कोई भी दिक्कत हो इससे रिलेटेड पूछना हो एक्टिव रिकॉल मेथड से तो आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको बताऊंगी कि और इसमें क्या टेक्निक होती है। साइंटिफिकली प्रूवन मेथड है, जो भी इस मेथड को जिसने भी रिसर्च किया है बताया, उन्होंने बहुत सारे बुक्स भी लिखी हुई है इस टेक्निक के ऊपर, बच्चे की साइकोलॉजी के ऊपर कि पढ़ने का सही तरीका क्या है। तो ये सबसे बेस्ट टेक्निक इसमें देखा गया।
तो चलिए आप लोगों का एक दूसरा क्वेश्चन था कि कब और कहाँ पे पढ़े। देखिए कहाँ पे पढ़े तो उसका एक ही आंसर और एक ही सबसे बेस्ट टेक्निक है, आइसोलेशन। यानी कि जब भी पढ़ाई करे तो सबसे बात अलग होके पढ़े, कोई ग्रुप में नहीं पढ़े, फ़ोन वोन को साइड साइड में कर दे, अपने रूम में जाए, रूम बंद कर ले और अकेले में पढ़े। या भाई बहन के साथ पढ़ रहे हो या फिर अब सभी लोग बातें कर रहे हो हॉल में, आप किताब लेके चले गए पढ़ने के लिए, तो सीधी सी बात है आप पढ़ने नहीं जा रहे, उनकी बातें को सुनने जा रहे। तो जब भी पढ़ने का मन है सच में, तो आप एक कमरा या कोना ढूंढ लीजिए जहाँ पे आप बिल्कुल आइसोलेट हो सके, कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, आपको कहीं पे भी ध्यान भटके ना, क्योंकि फोकस बहुत ज़रूरी है आइसोलेशन में पढ़े। तो ये तो आपको समझ में आ गया। तीसरा कि कब पढ़े। देखो कब पढ़ने का सबको पता है कि सुबह का टाइम होता है वो बेस्ट मॉर्निंग टाइम होता है, उस टाइम आपकी एनर्जी बहुत अच्छी होती है, माइंड बहुत एक्टिव होता है। लेकिन अगर मान लो कि आप रात में पढ़ने वाले हो और सडनली मैं बोलूँ नहीं नहीं आपको सुबह चार बजे उठ के पढ़ना है, तो भैया आपको एक महीना तो आपको आपका शेड्यूल चेंज करने में ही लग जाएगा। तो मैं ऐसे आपको कुछ भी नहीं बोलने वाली, बट कोशिश ये करना है कि जब भी आप पढ़ो, जैसे आप सोकर उठते हो बेसिकली, तो उसके बाद बड़े सेशन जो स्टार्ट करो, जो टफ जो सब्जेक्ट है उसी टाइम पे पढ़ो। जैसे आप सुबह उठ के छः बजे, सात बजे, आठ बजे, जो भी आपका टाइम है, उसके बाद फ्रेश होके सबसे पहले जब सो के उठे तो उस टॉपिक को पढ़ो या उस सब्जेक्ट को पढ़ो जो आपको सबसे डिफिकल्ट लगते हैं। हो सकता है कॉमर्स वाले बच्चों उनको मैथ्स बहुत मुश्किल लग सकते हैं, अकाउंट्स मुश्किल लग सकते हैं, तो बेसिकली उस टाइम पे आप वही सब्जेक्ट पढ़ो जब आप सो के उठते हो। उस टाइम आपका माइंड बहुत एक्टिव होता है, जल्दी चीज़ों को रिटेन कर लेता है, समझ लेता है। तो ये क्या होगा कि आप चार घंटे की पढ़ाई आपकी क्या होगी, दो घंटे में हो जाएगी। या अगर रात में अगर पूरा रात पढ़ने का प्लान है आपको, तो आप एक थोड़ा देर, मतलब जो भी आपका दस बजे स्टार्ट करना है सेशन, तो आप एक दो घंटे पहले सो जाए। इससे क्या होगा, सोने के बाद फिर उठ के पढ़े तो इससे क्या होगा, आपका ब्रेन जो होगा काफ़ी एक्टिव होगा, रिलैक्स्ड होगा और आप जल्दी से चीज़ों को समझ पाएंगे। और आपके जो पढ़ने के जो चार पाँच घंटे का प्लान था जिसमें आपने डिसाइड किया था, वो आपके दो या ढाई तीन घंटे में ही कंप्लीट होगा, क्योंकि आपका ब्रेन क्या है, एकदम रिलैक्स्ड है, एक्टिव है, चीज़ों को समझ रहा है, रिटेन कर रहा है। समझ में आया? बाहर से भाग कर आए, पढ़ाई स्टार्ट कर दी, ऐसे पढ़ाई नहीं करना, क्योंकि पढ़ने का भी तरीका होता है, एक सिस्टम होता है। तो आपको I hope कि तीनों के जो आपके क्वेश्चन थे आपको जवाब मिल गया होगा। कैसे पढ़े, फिर से मैं बताती हूँ। एक्टिव रिकॉल मेथड जो सबसे दुनिया का बेस्ट मेथड है, टॉपर्स इसी मेथड को इस्तेमाल करते हैं, कम टाइम में सिलेबस कवर करते हैं, कंसेप्ट क्लियरिटी करते हैं और चीज़ों को इमेजिन करके समझ के अच्छे से उसको एक्सप्लेन भी करना जानते हैं। तो समझ आए आपको। दूसरा, कहाँ पे पढ़े, एक ही तरीका है, जहाँ पे भी एकांत हो, आइसोलेशन हो, अलग हो, वो आपको देखना है कि आपके घर में ऐसी जगह आपको कहाँ पे मिल सकती है। तीसरा, कब पढ़े। कब पढ़ें यानी कि जब भी आप सोकर उठे या आपको लंबे पढ़ने का प्लान करना हो तो पहले आप एक दो घंटे सोकर रेस्ट कर लीजिए, ताकि आप बिल्कुल फ्री हो सके, फ्रेश हो सके, आपका माइंड बिल्कुल एक्टिव हो पढ़ाई करने के लिए, तब आप डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट्स को लेकर पढ़ना स्टार्ट करें तो आपका जो आउटपुट है, जो रिजल्ट है, वो बहुत अच्छा निकलने वाला है। तो I hope आप लोगों को तीनों जो आपके क्वेश्चन थे, बहुत टाइम से कमेंट आ रहे थे कि मैम प्लीज़ इन पे वीडियो बनाए, तो आपके तीनों जो भी क्वेश्चन थे उनका जवाब आपको मिल गया होगा।
और अगर कोई भी दिक्कत है, कोई भी तरह की परेशानी है, चाहे आपको पढ़ाई को लेकर, चाहे शेड्यूल को लेकर, चाहे टाइम टेबल को लेकर, चाहे सब्जेक्ट्स को लेकर, किस नोट कैसे बनाया जाए, रिवीजन कैसे किया जाए, किसी भी तरीके के कोई भी डाउट हो किसी भी स्टूडेंट को, तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों को ज़रूर रिप्लाई करूँगी और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा मैं आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश करूँगी। Thank you.